प्राचिन ग्यान सच्चा ग्यान में ये सुब होता है या फिर असुब होता है साथ ही सपने में बहुत सारे चुहे के बच्चे देखना इसका क्या जीवन पर असर पड़ता है प्रिये दोस्तों बैसे तो चुहे को बगवान गनेशी का वान माना जाता है लेकिन क्या आपको पता है कि यदि आपके घर में चुहे अपने बच्चे को जनम देता है तो इसका क्या हसर पड़ता है और प्रिये दर्श को गरों में चुहे अपने बच्चों को जनम देते हैं दर्श को जिस गर में चुहे अपने बच्चों को जनम देता है क्या उस गर का भाग्ये उदे हो सकता है क्या उस गर में दरीतरता आ जाती है क्या उस गर के रहने वाले लोग हमेशा गरीबी में जू इसलिए दिल ठाम कर इस वीडियो को अंत तक देखिएगा यदि आपके गर में भी चुहे रहते हैं तो दर्सकु ये वीडियो आपके लिए बहुत ही खास होने वाला है प्री दर्सकु आपने काफी गरहों में चुहों को यहां सिवा गुमते देखा होगा ये खाने की तलास में कई बार हमारे गर तक पहुंच जाते हैं और इसके बाद बिल बना कर वही रहने लगते हैं कई बार हम चुहों को गर से बाहर निकाल देते हैं क्योंकि चुहे हमारे गर के समान को नुक्सान करते हैं लेकिन फिर भी चुहे कही ना कही से हमारे गर में प्रवेश कर जात और प्रिदर्श को हम अक्सर ये भी देखते हैं कि चुह हमारे गर में बच्चा भी पैदा करते हैं लेकिन चुओ के द्वारा ऐसा करना हमारे लिए सुभ है या असुब इसकी जानकारी हमें नहीं होती है अगर आपको इसकी जानकारी नहीं है तो आज हमारा ये वीडियो अ आने वाले वीडियो का नोटिफिकिशन सबसे पहले आपको मिले और आप उसका फाइदा उठा सकें शुरू करते हैं दोस्तों आज की प्यारी सी पावन पवित्र इस्टोरी प्री दोस्तों बैसे तो चुह को बगवान गरेश जी का वहान माना जाता है इसलिए चुहे को स असुब माना जाता है लेकिन अगर चुहे घर में बच्चा पैदा करता है या फिर आपके घर में चुहे अपने बच्चों को जनम देता है तो ये बहुत ही असुब माना जाता है कहा जाता है कि जिस घर में चुहे अपने बच्चों को जनम देता है उस घर में सदा सदाहा के लिए दुख दरिदर्ता और एलक्षमी निवास करने लगती है। दोस्तों अगर आपके गर में भी चुहे बच्चे देते हैं तो ये आपके लिए बहुत ही असुब माना जाता है। प्रीदर्सकों ये गटना होने के बाद आप मान लीजिए कि अब आपका भग्य कुंड अपने बच्चों को जनम देते हैं। दोस्तों चुहों के बारे में एक कावत तो आपने अक्सर सुनी होगी जो कि हमारे बड़े बुजरुक लोग अक्सर एक दूसरे से कहते रहते हैं। दोस्तों इस बिसे में बड़े बुजरुकों का ऐसा कहना है कि तू क्या कर सकता है तेरी क्या अवकात है तेरे गर में तो चुहे गुलाटी करते हैं गुलाटी खाते रहते हैं दर्श को जिस गर में चुहे गुलाटी खाते हैं उस गर का भाग्य उदे नहीं होता और बड़े बुज्रुकों की ये कहावत बेलकुल सत्य है यदि आपको यकीन नहीं होता तो इसको जरूर अजमा कर देखें, जिस गर में चुहो की बर्मार होती है, या फिर चुहे जिस गर में अपने बच्चो को जनम देते हैं, उस गर में रहने वाले सदस्यों की हालात आप खोद अपनी आखो से देख सकते हैं, पर टेक्स में प्रमान की जरुत नहीं होती। प्रिये दर्सको दिस गर में चुहे अपने बच्चों को जनम देते हैं उस गर में कभी भी सुक समर्दी नहीं होती उस गर में रहने वाले लोगों को पारिवारिक सुक की वरदी नहीं हो सकती प्रिये दर्सको इसलिए गर में चुहे का बच्चे देना असुब माना जाता है बहुत ही असुब माना जाता है इसको अच्छा नहीं माना जाता दोस्तो साथ ही हम आपको ये बता दे कि यदि आप सपने में चुहे देखते हैं तो इसका क्या अर्थ होता है प्रीधर्सको अगर आप सपने में बहुत सारे चुहे के बच्चे देखते हैं तो ये सपना आपके लिए बहुत ही असुब माना जाता है ये सपना आपको संके देता है कि आने वाले कुछी समय में आपको बहुत सारी समस्याओं का सामना करना पड़ सकता है प्री दोस्तो ये सपना देखने के बाद आपकी सुख सुभिदाओं में बहुत सारी कमिया आ सकती है और दन से जुड़ी समस्याहों का भी आपको सामना करना पड़ सकता है दोस्तो अगर आपका समाज में अच्छा नाम है तो ये सपना देखने के बाद आपके मानसमान में कमी आ सकती है इसलिए इस परकार का सपना देखने के बाद आपको थोड़ा सतर्क हो जाना चीए दोस्तो कोई भी कारिय करने से पहले सोच विचार करना बहुत जरूरी होता है प्रीदर्शको इस विशे में बगवान स्री कृष्ण अर्जुन से कहते हैं कि है अर्जुन यदि आप सपनों में चुहे को देखते हैं या फिर चुहे के बहुत सारे बच्चों को देखते है तो ये सपना बहुत असुब होता है दोस्तो इस विशे में और भगवान सिरी कृष्ण कहते हैं कि हे अर्जुन ऐसा सपना देखने के बाद तुरंत इसका निवारन करना चीए इससे बचने का उपाई भी करना चीए दोस्तो सिरी करशन इसका उपाई बताते हैं कहते हैं कि ऐसे सपने देखने के बाद व्यक्ति को चीए कि वो रोज अपने सरहाने एक नमक का टुकडा रख करके सोये ऐसा करने से कि अरजुन जिस गर में चुहे अपने बच्चों को जनम देता है उस गर की कंगाली कभी खतम नहीं होती उस गर में रहने वाले लोग सदा सदा के लिए गरीब बन करके रह जाते हैं गर में चुहे के बच्चे पैदा होना बहुत ही असुब बहना जाता है प्रिदर्सको गर में चुहे का होना भी बहुत ही असुब होता है गर में चुहे का होना या चुहे अपने बच्चों को पैदा करना दरिद्रता की निसानिया होती है प्रिदर्सको जिस घर में चुहे जाते हैं अपने साथ दरीदरता ले करके जाते हैं इसलिए चुहो को हमेशा घर से बाहर रखना चीए घर में कभी भी चुहो का प्रवेश नहीं करने देना चीए जो लोग अपने घर में चुहे पालते हैं या फिर जिन लोगों के घर में चुहे अक्सर रहा करते हैं और अपनी बच्चों को जनम देते हैं दर्शको उस गर में कभी भी सुक सम्रद्धी निवास नहीं करती है और उस गर में रहने वाले लोगों को विविन परकार की बिमारियां जखर लेती हैं उन लोगों का स्वास्ते कभी ठीक नहीं होता परे दर्शको चुहु में एक भी भी परकार की बिमारी होती है जिस गर में चुहे रहते हैं और आपके खाने पीने की सामान को चुहे अकसर छूते रहते हैं या उनको खाते रहते हैं और फिर उसी का सेवन आप करते हैं तो दर्शको आपके सरीर में बिभिन परकार की बिमारिया उत्पन होने लगती हैं चुहो की बिमारिया आपके सरीर में होने लगती हैं जिससे आपका स्वास्त धीरे धीरे खराब हो जाता है और आप बिमारी से पीडित हो जाते हैं प्रिदर्शको इसलिए अपने घर से हमेशा चुहो को दूर रखा करें यदि आप भी प्रीदर्श को सुक समर्दी ये स्ववभव की प्राप्ती चाते हैं अपना जीवन सुक मही बनाना चाते हैं अपने बच्चों का बविस्जी बनाना चाते हैं तो चुहों को हमेशा अपने घर से दूर रखें दर्श को आशा करते हैं कि आज का ये वीडियो आप लोगों को बेहद पसंदाया होगा और इस जानकारी से आप देर सारे लाब उठाएंगे मिलते हैं दोस्तो आने वाले नक्स्ट वीडियो में तब तक अपना खयाल रखें जी नमस्कार धन्यवाद